Hello students, how are you all? Hope you all are fine and safe at your place and using your time in study. So students, just as you know, I started this series and in this series, I was discussing in CCS University's B.A. 2nd year in this series, Knowledge Language and Curriculum पे आप लोग से discussion कर रही हूं, इसमें कि मैंने कुछ लेक्चर को share भी किया है, और क्योंकि मेरा जो पिछला लेक्चर, फिस्ट लेक्चर था वो नॉलिज़ पे था, तो आज जो हम अपने सिक्स लेक्चर देखेंगे, उसमें नॉलिज़ को ही आगे फर्दर बढ़ाते हुए उसके नीचर, उसके टाइप और सोर्स के बारे में जानेंगे. तो यानि कि जो ग्यान है, उसकी क्या प्रकती है, कितने प्रकार का है, और क्या संसाद है जिसके मादिम से में ग्यान या नॉलिज़ की प्राप्ती होती है. तो चलिए आईए देखते हैं, नॉलिज़ की क्या नीचर है, क्या प्रकती है, क्या सूर्स है. तो जैसा कि आप लोग को I think ग्याती होगा या याद होगा कि knowledge के बारे में मैंने क्या बताया था तो it is just different from information और क्योंकि हम लोग ने सौक्रेट्स की परभाशा को देखा था तो सौक्रेट्स यही कहते थे जो knowledge है वो सर्वश्रेष्ट गुण है अगर हमें knowledge की जानकारी होगी it means we have achieved something तो इसी तरच पे जद्दु कृष्ण मूर्ती जो की एक बहुत ही famous philosopher थे इन्होंने बोला था acquiring knowledge is a form of imitation यानि कि अगर हम knowledge प्राप्त कर रहे हैं तो it means we are imitating something यानि कि हम किसी चीज़ के नकल उतार रहे हैं तो नकल उतारना is also a type of knowledge और इसी के साथ एक और definition यहाँ पे हम देख रहे हैं यह कहता है successful people in all callings never stop acquiring specialized knowledge related to their major purpose, businesses and profession एक successful person वही है जो कभी भी धकता नहीं है और कभी भी वो जो ग्यान है उसको प्राप्त करें कभी भी उसे कटनाई नहीं होती कटना in the sense वो उस चीज़ से हारता नहीं है यानि कि जो व्यक्ति नई नी चीज़ों को जानकारी रखने में नई नी चीज़ों को जानने में हमेशा ततपर रहता है और इसके माद्धम से वो अपने purpose को solve करता है अपने business को आगे बढ़ाता है अपने profession में अच्छे से बरताव करता है तो उसे हम knowledgeable कहेंगे और उसके त्वारा की गई गई सारी क्रियाओं को knowledge ये category में हम रखते हैं तो ये कुछ definition थी philosophers के according knowledge की तो आईए इसमें आगे और देखते हैं So students अब हम देखते हैं जो knowledge है उसकी क्या प्रक्ती है यानि की nature of knowledge तो knowledge की प्रक्ती है उसको छे प्रकार से बाटा जा सकता है जो यहाँ पे आप देख रहे हो पहला है knowledge is truth जो ग्यान होता है ये सत्य होता है असत्य चीजों को कभी भी हम ग्यान की category में नहीं रखते हैं and knowledge is belief जब हम चीजों पे विश्वास करते हैं तो उसको हम ग्यान की category में रखते हैं और तब हम उसको और लोगों तक पहुचाते हैं जिस चीजों में हमारा विश्वास नहीं होता है उसको न हम knowledge मानते हैं और नहीं हम उसे दूसरों के साथ share करते हैं sharing हम उनी चीजों की करते हैं जिसमें हमारा विष्वास होता है knowledge never end और अगर ग्यान के हम बात करें तो ग्यान कभी समाप्त नहीं होता है इसको reuse जैसे कि हम लोगने पहले भी बात करें reuse किया जा सकता है इसको refine किया जा सकता है इसको maintain किया जा सकता है और ये कभी खतम नहीं होता है ये एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक भी चलता रहता है साथी प्रक्ति में बताया जा रहा है कि knowledge as an end जहां पर अभी हमने बात करी कि knowledge never in कभी खतम नहीं होता वहीं दूसरी तरफ इसकी प्रक्ति ये बताती है कि knowledge is an end वो एक समापती है कैसे कैसे इस तरीके से क्योंकि अगर suppose मुझे कोई degree प्राप्त करनी है तो इस degree प्राप्त करने के लिए मैं बहुत सी जानकारिया बहुत सी knowledge को लोगी लेकिन जब मुझे वो degree प्राप्त हो जाएगी या वो profession प्राप्त हो जाएगा तो इसी माध्यम से knowledge as an end also फिर next यह कह रहा है knowledge as a mean यह जो knowledge है वो एक प्रकार का अर्थ है बिना अर्थ के ग्यान नहीं होता है अर्थ वाली चीजों को ही हम ग्यान की category में रखते हैं and as a cognitive process जब हम चीजों को अन्भो, संग्यान, इसके माध्यम से प्राप्त करते हैं तो हम उसे knowledge कहते हैं तो इस्टुडेंट overall अगर हम देखें तो जो ग्यान है उसकी 6 प्रकृती है जो कि हम लोग ने अभी बात करी और साथी साथ यह जो नीचे आप image देख रहे जो ग्यान है वो दो चीजों का संगम है यानि कि सत्य और विश्वास का जब चीजों में सत्यता होती है और उस पे हमारा विश्वास होता है तो वो कहीं न कहीं ग्यान का स्वरूत धारन कर लेता है तो आईए इसमें और आगे देखते हैं इतने प्रकार का होता है ग्यान. So student जैसा कि आप देख रहे हो या I think आप लोग में से बहुत लोग को पता होगा जो education है overall वो थीन प्रकार की होती, formal, informal and non-formal. लेकिन यहां पर क्योंकि हम knowledge को epistemology और philosophy के अंतर का देख रहे हैं, तो यहां पर education को या knowledge को दो प्रकार से बाटा गया है, पहला है non-empirical और दूसरा है empirical, यानि कि आप रयोगिक और प्रयोगिक. तो आप रयोगिक देखते हैं, जो आप रयोगिक आपका ग्यान होता है, वो independent होता है experience से, यानि कि जिसमें अनुभाव count नहीं होता है, यह ऐसा ग्यान है जिसको हम बिना अनुभाव के प्राप्त करते हैं, वो non-empirical knowledge में आदेगा, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं empirical knowledge known by experience, जिसे कि हम अनुभाव के साथ ही जानते हैं, and comes through our senses, जो हमारे इंद्रियों के माद्रम से हमें प्राप्त होता है, इंद्रियों के माद्रम से, यानि कि हम उस चीज़ को देख के, सुन के, टच करके, या अनुभाव करके, जब हम सीखते हैं, तो वो empirical knowledge के अंतरगत आता है, तो epistribology या philosophy के अंतरगत हम देखें, तो जो हमारे नौलेज है, वो दो प्रकार का है, प्रयोगिक और अप्रयोगिक. यहाँ पे student आप हम देख रहे हैं ग्यान उपनिशत के अनुसार, यानि कि according to उपनिशत क्या है ग्यान, तो उपनिशत ने ग्यान को दो केटेग्री में बाड़ा था, पराविद्या और अप्राविद्या, और I guess आप लोगों मैंसे कुछ लोगों को पता होगा, पराविद्या क्या होती है और अप्राविद्या क्या होती है, कि पराविद्या जो होती है यह higher learning होती है जिसे कि हम ultimate truth या ultimate aim या ultimate truth of our life के नाम से भी जानते हैं यानि कि वो ग्यान जो की बहुत ही high level का है It is also saying that higher learning or learning related to the self or the ultimate truth जो भी सत्य है उससे जब related ग्यान होता है तो पराविद्या के अंतर गताता है नॉर्मली जो अध्यात में ग्यान होता है वो पराविद्या के अंतर गताता है like transcendental knowledge यानि कि जो शर्वस्ट्रेस्ट ग्यान है उसको हम पराविद्या के अंतर गताते हैं दूसरी तरफ students हम देख रहे हैं अपराविद्या just opposite of पराविद्या anything that can be seen in an object of अपराविद्या कोई भी चीज जिसे हम देख सकते हैं touch कर सकते हैं महसूस कर सकते हैं अनुभाव कर सकते हैं वो सारी चीज़ें अपराविद्या में आती हैं all our worldly knowledge comes in this category जो भी हमारे सांसारी ग्यान है like science है, art है, commerce है, management है यह सारी चीज़ें जो हैं वो अपराविद्यांतर गताती हैं तो इसको अगर हम categorize भी करें तो आध्यात में ग्यान और भातिक ग्यान के नाम से भी हम इसे जान सकते हैं तो यह जो ग्यान है यह उपनिशित के अनुसार है तो हमने यह देख लिया स्टुडेंट की जो knowledge है वो मुखिता दो प्रकार का है empirical, non-impirical और परा और अपरा स्टुडेंट्स अब हम पहुंसते हैं source of knowledge के बारे में हमने nature देख लिया, type देख लिया knowledge का अब हम क्या साधन है किसके माध्यम से हमें ग्यान प्राप्त होता है उसको हम जानते हैं तो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो there are eight sources of knowledge तो one by one हम बात करते हैं सबसे पहले चीज है perception किसी चीज के बारे में हमारी क्या राय है क्या मनोस्तिती है क्या विचार हम चीजों को लेके चलते हैं वो भी एक साधन है किसका ग्यान का दूसरी चीज है reason कारण कोई भी reason सत्य को सत्य को सत्य कर सकता है तो reason एक बहुत बड़ा source है जो कि ग्यान को बताता है ग्यान की एक तरीके से वकालत कर सकता है and intro inspection यानि कि आप अपने आपका निरिक्षन करते हैं, आत्म निरिक्षन करना, यानि कि अपने आपकी स्ट्रेंथ, अपनी बीकमेसिस को जानना is also a source of knowledge. Memory आपके खुद की यादें, आपके खुद की पूर अनभव, पूर knowledge, ये सारी चीज़ें memory का पार्ट हैं, Memory is a source of knowledge, इसकी माध्यम से आप लोगों को अपने बातों को कह सकते हो, जो कि और लोगों तक पहुँचेगी, तो वो सारी चीज़ें knowledge होती हैं. Next है testimony, यानि कि गवाही, गवाही किसी चीज़ को प्रूफ के माध्यम से हम करते हैं, तो जब हम किसी चीज़ को गवाह करते हैं, यानि कि उसका जब प्रूफ देते हैं, तो इस also a source of knowledge. Intuition, जब हम किसी चीज़ का बोध होता है, कि ये सारी चीज़े हो सकती हैं, या हम इसको ऐसा करें, तो शैद सही हो, तो वो जो intuition हमें अपने अंदर से मिलती है, वो intuition भी ग्यान का साधन है. And next है ब्रह्म जानना, यानि कि to know of God, भगवान को जानना is also a source of knowledge, which is also a type of पराविद्या, लेकिन यहां तक पहुंचने हैं, हमें थोड़ा time लग सकता है, लेकिन जो पहुंच जाता है, उसे knowledge यानि ग्यान की प्रापती हो जाती है. And last one is self-realization, यानि कि खुद का बूद, खुद का निरिक्शन, खुद के बारे में जानना, self-realization is a very good thing, यह अगर हमने अपने जीवन में कर लिया, तो हमसे जादा ग्यानवान कोई नहीं हो सकता है, इसलिए I think इसको सबसे top के step, यानि कि last step पे रखा गया है, क्योंकि यह सारी HRK के हिसाब से है, तो यह student आज के lecture में हमने देखा, source of knowledge, nature of knowledge and types of knowledge, I hope आपको knowledge का concept रभी तक clear हुआ होगा, लेकिन फिर भी अगर किसी को कोई भी doubt है, तो please आप मेरे से पूचिए, comment box में जाएए, और comment करिए मुझे, अच्छा लगेगा, और I will try to make it all easy to you all, and हम मिलते हैं जब घूट सकति में भाएएब झाँ के जाएभा शी आप कर अभ्याब खाती है, व masukा एगणे हैं आप में ली और हैंँ आपे जाएब सी किसी का में अभ़ीत है, तो दो हक घट को मींचे सशने हैं बाएग kinda एगे यहाएब यह नागे हैं आपका, गो झाभ झाप isolाणे मे